friends, अगर आप अपने फ़ोन में दो बोटियम एप्लीकेशन को यूज करना चाहते हैं अलग अलग नंबर से, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दो बोटियम आप कैसे चला सकते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना होगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिला हुआ है, आपको ये एप्लीकेशन मिला हुआ है सिक्योरिटी, एक एप्लीकेशन मिला हुआ है आपके फ़ोन में, बाय डिफ़ॉल्ट मिलता है ये। तो यहाँ पे आपने अपने फ़ोन पे जाना है, इस पे सिक्योरिटी के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे इस तरह का इसका इंटरफेस आएगा। और यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिला हुआ है डुअल ऐप, यहाँ पे इस पे आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपने दो एप्लीकेशन को यूज करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला हुआ है डुअल ऐप सपोर्ट। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, यहाँ पे बोटियम एप्लीकेशन को देखना है और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये बोटियम आ गया, इसको ऑन करना है। और जैसे आप इसको ऑन करेंगे आपके ये फ़ोन में ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएगी डबल। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो एक तो हमारा एप्लीकेशन ये है और दूसरे वाला ये है यहाँ पे। चलो मैं यहाँ पे दोनों को इनको साथ में लेके आता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये हमारे फ़ोन में दोनों इंस्टॉल हो चुके हैं यहाँ पे, और हम इनको दोनों को यूज कर सकते हैं। इसको मैं यहाँ पे ऑलरेडी यूज कर रहा हूँ, इसमें मैंने दोबारा से अकाउंट बनाना होगा। जैसे आप यहाँ पे बोटियम में अकाउंट बनाते हैं तो यहाँ पे एग्री एक्टिवेट पे हम क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे ये तो हमें बोल रहे हैं, यहाँ पे हमें इसको परमिशन देनी होगी, अलाउ करना होगा। यहाँ पे हमें अपना नंबर डाल देना है। तो यहाँ पे आपका कोड आएगा, उसको आपने कोड को यहाँ पे पुट कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे कोड पुट करेंगे जो भी आपका एप्लीकेशन है ये यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। तो हमारे सामने यहाँ पे कोड आ चुका है, हम इसको यहाँ पे डाल देते हैं। तो यहाँ पे हमारा एक कोड आ गया, हम इसको वेरीफाई कर लेंगे। यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इसको अलाउ कर देंगे हम यहाँ पे। इसके बाद जो भी हमारी ये एप्लीकेशन है यहाँ पे एक्टिवेट हो चुकी है, हमारे पास ये ऑप्शन आ चुकी है। आप यहाँ पे देख रहे हैं, किसी को भी आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, जिसको भी आप करना चाहें। तो इस तरह से आप यहाँ पे अपने फ़ोन में दो बोटियम चला सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहे। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं खड़ों, तब तक ले जय हिंद।